जय हिंद, Ram Ram. सोयाबीन एक ऐसा प्रोटीन सोर्स है हमारी डाइट में जो कि एकदम सस्ता है और हर जगह अवेलेबल है। आप कहीं पे भी चले जाओ सोयाबीन आपको ज़रूर मिल जाएगा। लेकिन इतना सस्ता होने के बाद इसके ऊपर बहुत सारे जो मिथ हैं वो आ चुके हैं, जो कि है कि सोयाबीन खाने से आपके चेस्ट पे फैट आ जाता है, gynecomastia हो जाता है या फिर Man Boobs आ जाते हैं। तो इसको आज हम लोग समझेंगे। उसके पहले हम आपको इसका कंक्लूजन बता देते हैं कि भैया आप सोयाबीन डेली खाओ, कोई भी दिक्कत कभी फेस नहीं करोगे। आप 50 से 100 ग्राम तक सोयाबीन आप डेली खा सकते हो बिना किसी दिक्कत के, क्योंकि जितनी भी स्टडीज़ जो भी साइंस बोलता है उसके हिसाब से यही है कि सोयाबीन किसी भी कीमत पे आपको कोई भी इस तरीके के हार्मफुल इफेक्ट नहीं देता है। बात करें सोयाबीन की तो सोयाबीन में होता है फाइटोएस्ट्रोजन और हमारी बॉडी में होते हैं एस्ट्रोजन रिसेप्टर्स, ठीक है। एस्ट्रोजन का काम क्या होता है कि एस्ट्रोजन ही जब हमारी बॉडी में जो लड़के होते हैं उनकी बॉडी में कम होता है, लड़कियों में ज़्यादा होता है, जिसकी वजह से लड़कियों में जो ब्रेस्ट का साइज है वो ज़्यादा होता है और लड़कों में वो ब्रेस्ट का साइज कम होता है, ठीक है। तो एस्ट्रोजन रिसेप्टर जब कोई एस्ट्रोजन उसको मिलता है तो उससे कनेक्ट करते हैं तब एस्ट्रोजन एक्टिव हो जाता है, जिससे आपका ब्रेस्ट साइज बढ़ सकता है। लेकिन जो प्लांट बेस्ड फूड होते हैं जैसे कि soya chunks हो गए या सोयाबीन से जुड़ा कोई भी फूड प्रोडक्ट, इनमें क्या होता है, इनमें होता है फाइटोएस्ट्रोजन या फ्लेवोनोल्स। ये क्या करते हैं, ये करते हैं आइसोफ्लेवोन्स होते हैं, ठीक है। ये क्या करते हैं, इनमें जो एस्ट्रोजन का होता है, मतलब एस्ट्रोजन से ये कनेक्ट नहीं करते हैं, जो आपकी बॉडी में एस्ट्रोजन रिसेप्टर्स हैं उससे ये कनेक्ट नहीं करते हैं, क्योंकि इन दोनों का स्ट्रक्चर अलग है। तो जब स्ट्रक्चर अलग है, कनेक्ट नहीं कर रहे, तो इसका Man Boobs से कोई भी लिंक नहीं है। बहुत सारी स्टडीज हुई हैं इसके ऊपर, सब में यही रिजल्ट आया है, ना तो आपका टेस्टोस्टेरोन ड्रॉप होता है और ना ही आपका Man Boobs आते हैं या चेस्ट पे फैट आता है। क्लियर हो गया। अब अगली बात यहाँ पे ये करते हैं कि इस मिथ को इतना बढ़ा चढ़ा के क्यों दिखाया गया, क्योंकि देखो ये जो मिथ है ये सबसे ज़्यादा फ़ायदा किसको कर गई, ये फ़ायदा कर गई जितनी भी मीट बेस्ड कंपनियां थी या जिस तरीके का इस तरीके के प्रोडक्ट बनाती थी जिनमें प्रोटीन की क्वांटिटी ज़्यादा थी, क्योंकि सबसे सस्ता प्रोटीन है। तो अगर लोगों को सच्चाई से पता रहेगी तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग यही कंज्यूम करेंगे, तो जिससे होगा क्या कि उनका जो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है वो आधे से ज़्यादा यहीं से पूरी हो जाएगी, तो हो सकता है वो प्रोडक्ट ना बाय करे या ये सारी चीज़ें हैं, तो उनका बहुत नुकसान था, जिसकी वजह से इस मिथ को और वायरल कर दिया गया, कुछ आर्टिकल में छाप दिया गया। तो इससे ये हो गया कि इससे Man Boobs आते हैं, जबकि इसका जब प्रॉपर आप स्टडी देखोगे तो इसका कोई भी लिंक इसमें नहीं है। तो अगर हम बात करें तो सोयाबीन में, तो सोयाबीन में अगर आप आ, अपनी मार्केट में जो भी आपके यहाँ रेट चल रहा होगा 10-15 के रुपए के अंतर्गत आपको 25 से 30 ग्राम तक प्रोटीन मिल जाता है, जो कि बहुत ही सस्ता है। और कोई आप अगर प्रोटीन सोर्स देखने जाओगे तो जस्ट आपको डबल ट्रिपल रेट देने पड़ेंगे, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी बात अगर हम ये करें तो ओमेगा सॉरी जो सोयाबीन है इसमें आपको कंप्लीट प्रोटीन तो मिल ही रहा है, कंप्लीट प्रोटीन, उसके साथ साथ आपको इसमें ओमेगा थ्री ओमेगा सिक्स भी मिल रहा है। अगली बात अगर हम करें कि कई बार क्या होता है ना कि हम लोग जैसे फैट लॉस में होते हैं तो हमें कैलोरीज कम चाहिए होती हैं, तो सोयाबीन में कार्ब्स बहुत कम होते हैं, जिससे कि जो लोग फैट लॉस में हैं वो प्रोटीन के लिए एकदम बेस्ट सोर्स के तौर पे इसको अपना सकते हैं। अगली अगर हम बात करें तो इसमें फाइबर बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, तो अगर आपकी इस तरीके का है कि आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, ठीक है, आपका स्टमक जो है अपसेट रहता है, पेट नहीं ठीक रहता है, तब भी आप सोयाबीन को ऐड कर सकते हो क्योंकि इसमें फाइबर की क्वांटिटी भी काफ़ी ज़्यादा है। तो 50 से 100 ग्राम के बीच में सोयाबीन आप डेली बेसिस पे यूज़ कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर सेफ यूज़ की बात करें तो अट्ठावन ग्राम सोयाबीन जो है आप अगर लाइफ टाइम भी यूज़ करते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लास्ट में एक चीज़ हम यहाँ पे और ऐड करना चाहते हैं, एक रिसर्च हुई थी जिसमें कि कुछ बच्चे थे जिनको जो गाय का दूध होता है वो डाइजेस्ट नहीं होता है, ठीक है, गाय का दूध डाइजेस्ट नहीं हो रहा था तो उनको सोया मिल्क दिया गया, ठीक है। सोया मिल्क में भी वही प्रॉपर्टीज़ होती है जितना भी आप soya chunks या सोया से बनी चीज़ें खाते हो, ठीक है। तो क्या होता है कि उनको जब ये दिया जाता है सोया मिल्क तो बाद में जैसे जैसे वो बड़े होते हैं तो उनको एक ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है, मतलब देखा जाता है, तो उनको ना तो chest fat, ना तो Man Boobs, ना तो gynecomastia, इस तरीके की कोई भी प्रॉब्लम उनमें नहीं देखी गई। तो स्टडीज़ और जितनी भी रिसर्च हुई उनमें सब में प्रूव हो चुका है। तो अब आप भी इस बकवास से दूर रहो और डेली सोयाबीन खाना चालू कर दो। जय हिंद, जय भारत।